Hello everyone and welcome back to our channel. In this video, we will talk about some doubts regarding the medicinal use of the chapter number 2 that is microorganisms. तो इस सेशन के अंदर हम लोग एक बार जो मेडिसिनल यूज़ है microorganisms के उसको दोबारा से रिवाइज़ करेंगे कि क्या होते हैं मेडिसिनल यूज़, किस किस तरीके से ये जो microorganisms हैं ये अलग-अलग दवाइयों के लिए काम में आ सकते हैं। Some of the medicinal uses of microorganisms are given below. तो अभी हम दो तरीके हैं ऐसे चीज़ें जिसके अंदर दवाइयों वगैरह बनाने के लिए ये microorganisms काम में आएंगे और उन्हीं के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। जो सबसे पहला है वो है antibiotics का प्रोडक्शन, यानी कि जो microorganisms हैं उनसे क्या बनाई जाती हैं, एंटीबायोटिक दवाइयाँ बनाई जाती हैं। जो हमारे घर में बहुत सारी टैबलेट्स पड़ी होती हैं उनमें से बहुत सारी टैबलेट्स के पीछे लेबल पे लिखा भी होता है कि वो क्या है, antibiotics हैं। तो अब हम देखेंगे कि ये antibiotics क्या होती हैं। When we fall ill, the doctors give us some antibiotic tablets, capsules और इंजेक्शन्स। तो जब भी हम कभी बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर क्या करते हैं, हमको कुछ टैबलेट देते हैं या फिर कैप्सूल्स दे देंगे या फिर और क्या कर सकते हैं, इंजेक्शन दे देते हैं। तो ये जो टैबलेट हुए, कैप्सूल हैं या फिर जो इंजेक्शन हुए, ये क्या हैं, किस चीज़ से बने होंगे, antibiotics होंगे। What are the antibiotics? पर ये antibiotics होती क्या है? हम इतनी देर से बोल रहे हैं कि अगर हम बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर हमको एंटीबायोटिक टैबलेट, कैप्सूल या फिर इंजेक्शन दे देंगे, पर ये एंटीबायोटिक हैं क्या and how are these produced, और ये कैसे बनाई जाती हैं, अब हम इनके बारे में पढ़ते हैं। The medicines produced by living organisms such as bacteria and fungi which kills or stop the growth of the disease causing microorganisms pathogen present in our body are called antibiotics. तो यानी कि वो दवाइयाँ जो कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, यानी कि जो ज़िंदा प्राणी हैं, जैसे कि bacteria हो गया या फिर fungi हो गया, इनसे बनाई जाती हैं। और ये जो इस टाइप की मेडिसिन्स हैं ये करती क्या हैं, ऐसे microorganisms जो कि बीमारी फैला रहे हैं उनको क्या कर देंगी, या तो ये मार देंगी या फिर उनकी जो ग्रोथ हो रही है उसको स्टॉप कर देंगी, यानी कि वहीं की वहीं रोक देंगी। तो उससे क्या होगा कि हमारे शरीर के अंदर वो जो microorganisms हैं वो आगे एंटर नहीं हो पाएँगे। तो सीधे-सीधे इस डेफिनेशन के अंदर से चार चीज़ें बाहर निकल के आती हैं। पहली चीज़ ये कि एंटीबायोटिक किस चीज़ की बनी होती हैं? bacteria की और fungi की ये बनी होती हैं। हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं अलग-अलग टाइप के microorganisms के बारे में, जैसे कि bacteria था, वायरस था, fungi था, प्रोटोजोआ था, एल्गी थी। तो इनमें से ये जो bacteria और जो fungi हैं ये दवाई बनाने के लिए भी काम में आते हैं और इन्हीं को ऐसे दवाइयाँ जो कि इन bacteria और fungi से बनती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? एंटीबायोटिक बोलते हैं। तो ये तो सबसे पहली चीज़ हो गई एंटीबायोटिक के बारे में। एंटीबायोटिक किसके खिलाफ काम करेंगी? ऐसे microorganisms के खिलाफ जो कि बीमारी फैला रहे हैं। और ऐसे microorganisms जो कि बीमारी फैलाते हों हम उनको क्या बोलते हैं? पैथोजेंस। यानी कि ये पैथोजेंस के अगेंस्ट में काम करेंगी। करेंगी क्या उन पैथोजेंस के खिलाफ? कि या तो उन पैथोजेंस को वो मार देंगी या फिर जो उनकी ग्रोथ हो रही है उसको वहीं के वहीं रोक देंगी। तो मतलब ये antibiotics वो दवाइयाँ हुई जो कि bacteria और fungi से मिलके बनती हैं और पैथोजेंस के खिलाफ काम करती हैं। ये जो antibiotics हैं वो उन पैथोजेंस की जो ग्रोथ है उसको वहीं रोक देती हैं या फिर उन पैथोजेंस को ख़त्म कर देती हैं। इन्हीं टाइप के जो मेडिसिन्स हैं हम उनको antibiotics बोलते हैं। The source of these antibiotic medicines are microorganisms. तो सोर्स का मतलब होता है कि ये कहाँ से बनती हैं। तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कौन से टाइप के microorganism से बनेंगी ये antibiotics, bacteria और fungi से बनेंगी। These days a number of antibiotics are produced from bacteria and fungi. तो आज के टाइम पे बहुत सारी antibiotics बनने लगी हैं bacteria और fungi से। एग्जाम्पल क्या क्या है? स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासिलिन, एरोमाइसिन और क्लोरोमाइसिटीन। ये कुछ एंटीबायोटिक दवाइयों के नाम हैं। हमारे जो घर पे टैबलेट होती हैं उनमें बहुत सारी जो भी एंटीबायोटिक दवाइयाँ होंगी उनके पीछे लेबल पे इनमें से कोई ना कोई एक नाम आपको ज़रूर देखने को मिल जाएगा।
और ये किस चीज़ से बनती हैं? bacteria और fungi से मिलके बनती हैं। The first antibiotic was Penicillium, which was prepared by a fungus called Penicillium notatum. तो ऊपर तो हमने किसकी बात कर ली थी? जो नॉर्मल डेफिनेशन थी antibiotics की, उसके बारे में बात करी। अब हम बात कर रहे हैं बिल्कुल पहली बार जब ये antibiotic बनी थी। तो जो पहली antibiotic बनी थी उसका नाम क्या था? पेनिसिलियम। अब ये पेनिसिलियम कौन से टाइप, किस चीज़ से बनी थी? हमने ऊपर भी बोला था कि जो antibiotics हैं वो किससे बनती हैं? bacteria और fungi से बनती हैं। तो ये जो पेनिसिलियम है ये एक fungi से बनी थी और उस fungi का नाम क्या था? पेनिसिलियम नोटेटम। यानी कि पेनिसिलियम नोटेटम नाम की एक fungi से बिल्कुल सबसे पहली जो antibiotic थी वो बनाई गई थी और उस antibiotic का नाम क्या था? Penicillium. The antibiotics are also mixed with the feed of livestock and poultry to check the microbial infection in animals. इसके अलावा ये जो antibiotics हैं उनको जितने भी जो पोल्ट्री फार्म होते हैं, यानी कि जहाँ पे मुर्गी वगैरह वगैरह को रखा जाता है, या फिर जो हमारे घर पे जो डोमेस्टिक एनिमल्स हैं उनके जो खाना है, उनका जो फीड है उसके साथ में मिक्स किया जाता है। किस चीज़ के लिए? ताकि अगर उन एनिमल्स के अंदर कोई इन्फेक्शन हो गया हो तो वो ठीक हो जाए। The antibiotics are also used to control many plant diseases. और इसके अलावा ये जो antibiotics हैं ये जो पेड़ पौधों के अंदर जो बीमारियां होती हैं उनको भी रोकती है। अब हम जो सबसे पहली antibiotic बनी थी, कौन सी थी? पेनिसिलियम थी, उसके बारे में थोड़ा और पढ़ते हैं कि वो कैसे बनी थी, क्या हुआ था उस टाइम पे कि ये पेनिसिलियम जो antibiotic है ये बनी थी। So in 1929 a Scottish bacteriologist Sir Alexander Fleming was working on the culture of disease causing streptococci bacteria in his laboratory. तो ये बात है 1929 के आसपास की। एक साइंटिस्ट था उस टाइम पे जिसका नाम था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग।
वो एक ऐसे bacteria पे काम कर रहा था जो कि बीमारी फैलाते हैं। और क्या नाम था उस bacteria का जो बीमारी फैला रहा था? स्ट्रिप्लोकोकाई। यानी कि ये क्या है? पैथोजन है। हमने अभी तक पैथोजन के बारे में पढ़ा है कि ऐसे microorganisms जो कि बीमारी फैला रहे हैं। तो ये जो स्ट्रिप्लोकोकाई bacteria था, ये क्या करता था? बीमारी फैलाता था। Suddenly he found the spore of a little green mould fungi called Penicillium notatum in one of his culture plate. तो एक बार उसने क्या देखा अचानक से कि उसको एक fungi दिखी। उस fungi का नाम क्या था? पेनिसिलियम नोटेटम नाम की जो fungi है उसको वो दिखी अपनी एक प्लेट के अंदर। He observed that the presence of green mould not only prevented the growth of the bacteria but also killed many of these disease causing bacteria. तो उसने क्या देखा कि जहाँ पे ये जो fungi है वो है, वहाँ पे वो जो bacteria था जो कि बीमारी फैला रहा था वो काम नहीं कर रहा था, वो मर जा रहा था। तो उससे पता चला कि ये जो fungi है उस bacteria को मार सकती है। From this mould the penicillium drug was prepared. और ये जो फिर fungi है इसी से ये जो पेनिसिलियम है जो antibiotic थी वो बनाई गई। In this way the Sir Alexander Fleming discovered Penicillium drug which is an effective antibiotic. और इसी कहानी के बाद में ऐसे करके जो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है यानी कि जो साइंटिस्ट है उसने पेनिसिलियम नाम की antibiotic को डिस्कवर किया। यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो क्वेश्चन में पूछी जाएगी याद रखने वाली है वो है कि जो पहली antibiotic थी वो कौन से साइंटिस्ट ने दी थी। तो उस साइंटिस्ट का क्या नाम था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। क्या नाम था पहली antibiotic का? पेनिसिलियम। कहाँ से, किस चीज़ से बनी थी वो पेनिसिलियम? एक फंगस से बनी थी और उस फंगस का क्या नाम था? पेनिसिलियम नोटेटम। अब है कि अगर हम antibiotics का यूज़ कर रहे हैं तो उस टाइम पे हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहला तो ये है कि antibiotic को लेने से पहले हमें किसी क्वालिफाइड डॉक्टर की एडवाइस लेनी चाहिए, यानी कि किसी पढ़े लिखे डॉक्टर की जो सलाह के बिना हमें ये antibiotics कभी नहीं लेनी चाहिए।
दूसरा है कि जितने दिन डॉक्टर ने हमको वो दवाई खाने को बोला है, हमें उतने दिन वो दवाई खानी चाहिए। जैसे कि एग्ज़ाम्पल, डॉक्टर ने हमको पाँच दिन के लिए कोई एंटीबायोटिक खाने को बोला है। अगर हमें लगा कि हम तो तीन दिन में ही ठीक हो गए हैं, तो हम क्या करते हैं, वो दवाई लेनी छोड़ देते हैं। पर हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। जितने दिन की टैबलेट हमको बोली गई है लेने को, हमें उतने दिन ही लेनी चाहिए। क्यों? क्योंकि उससे क्या होगा कि जितने भी जो बैक्टीरियाज हैं वो पूरे अच्छे से ख़त्म हो जाएंगे और वो बीमारी वहीं के वहीं बहुत कम्प्लीटली ठीक हो जाएगी। और अगर हमने वो कोर्स पूरा नहीं किया तो हो सकता है कि हम फिर से भी बीमार पड़ जाएं। तीसरा है कि हमें एंटीबायोटिक जब भी अपना मन करे तब नहीं लेनी चाहिए और ना ही उसका रॉन्ग डोज लेना चाहिए। रॉन्ग डोज का मतलब होता है कि कम या ज़्यादा। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हमें डॉक्टर ने एक टैबलेट लेने को बोला है तो हमें अपनी मर्ज़ी से दो या तीन टैबलेट नहीं लेनी चाहिए। नेक्स्ट है कि अगर हम बिना किसी बात के एंटीबायोटिक ले रहे हैं तो उससे हमारे शरीर के अंदर जो अच्छे बैक्टीरियाज हैं, हम पहले सेशन के अंदर पढ़ चुके हैं अच्छे बैक्टीरियाज के बारे में, जैसे कि जो दही जमाने में काम में आ रहे थे या फिर पनीर वगैरह बनाने में काम में आ रहे थे, तो इस टाइप के जो कुछ और बैक्टीरियाज जो कि हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद हैं वो मर जाते हैं। इसीलिए बिना किसी ज़रूरत के हमें एंटीबायोटिक्स नहीं लेनी चाहिए। नेक्स्ट है, एंटीबायोटिक्स हमें जब हमें कभी जुकाम या फिर कोई फ्लू हो उस टाइम पे नहीं लेनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ये जो जुकाम है या फिर ये जो फ्लू है ये किससे फैलता है? वायरस से फैलता है। और जो एंटीबायोटिक्स हैं वो कभी भी वायरस के खिलाफ काम नहीं करती हैं। ये एंटीबायोटिक्स सिर्फ और सिर्फ बैक्टीरिया और वायर जो फंजाई है उसी के खिलाफ काम करती हैं। ये वायरस के खिलाफ काम नहीं करती हैं। तो हमने अभी तक क्या-क्या पढ़ा है कि जो कुछ अच्छे बैक्टीरियाज हैं वो दवाई बनाने के लिए भी काम में आते हैं। दवाइयों में सबसे पहले वो एंटीबायोटिक्स बनाने के काम में आते हैं। एंटीबायोटिक्स कौन सी दवाइयाँ होती हैं? ये वो दवाइयाँ हैं जो कि बैक्टीरिया और फंजाई से बनाई जाती हैं और ये ऐसे microorganisms जो कि हमारे शरीर में बीमारी फैलाते हैं उनको ख़त्म करने के लिए काम में आती है। एग्जाम्पल क्या-क्या है एंटीबायोटिक के? स्ट्रेप्टोमाइसिन है, टेट्रासाइक्लिन है और एरिथ्रोमाइसिन है।
किस चीज़ से बनती हैं ये antibiotics? Bacteria और fungi से बनती हैं। जो पहली एंटीबायोटिक बनाई गई थी वो कौन सी थी? पेनिसिलियम थी। किससे बनाई गई थी? एक फंगस से बनाई गई थी। और उस फंगस का नाम क्या है? पेनिसिलियम नोटेटम। साइंटिस्ट था जिसने इस पेनिसिलियम को बनाया था, उसका नाम क्या था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। इसके अलावा ये जो antibiotics हैं, ये जो पेड़ पौधों के अंदर जो बीमारियाँ हो जाती हैं उनको भी ठीक करने के काम में आती है।